नव भारत समाचार काशिपूर से अंजली पासवान की रिपोर्ट काशिपूर के कुंडेश्वरी पुलिस चौकी क्षेत्र में संदिग्ध परिस्थितियों में नव विवाहिता की मौत हो गई उसका शावाद सुबह घर के कमरे में पंखे से लटकता पाया गया सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतका के शब को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया वही मृतका के माय के वालों का आरोप है कि दहेज की खातेर उसकी हत्या कर ससुराल वालों ने आत्महत्या का रूप देने का प्रयास किया फिलहाल इस मामले में पुलिस ने शक्के आधार पर मृतका के पती को पूछताच के लिए हिरासत में लिया है जबकि मृतका का देवर फरार है दरसल मालधन नमब एक रामनगर निवासी तारा सिंग उर्फ पप्पु ने तीन माह पूर बीते सत्रा फरवरी को अपनी तेईस वर्षिय पुत्री वर्षा का विवाह कुंडेश्वरी के जुरका नमब दो निवासी रनवीर के साथ किया था मृतका पक्ष के माय के वालों ने आरोप लगाया कि शादी के कुछ समय बाद से उसे दहेज के लिए प्रतारित किया जाने लगा, दहेज में प्लाट खरीदने के लिए मोटी रकम की दिमान की जा रही थी आशन का जताई जा रही है कि घटना देर रात घटित हुई सुबह होने पर जब परिजनों ने कमरे में जहाग कर देखा तो वर्षा का शव चुन्नी के सहारे पंखे से लटका पाया गया फिलहाल मृतका के माई के वालों की ओर से पुलिस को तहरीर सौप दी गई है पुलिस मामले की जाच में जुट गई है तो लाग नपया नगत कैस दे दिया और आट-दस लाग का समान भी दे दिया जेवर भी है इनके पास एक तोले के अंगूटी देर की लड़के है अब आपने क्या कर दोए करी आप देखें का करते हैं जो को तरवाई नहीं है तेरी देवाई देदी पुलिस में नहीं आप देवाई